हम बनाएँगे एकदम बहुत ही यूनिक और नई तरीके की ये तरोई की recipe जो आपको बहुत पसंद आएगी। आज से पहले शायद ही आपने इस तरीके की सब्ज़ी बनाई हो या फिर खाई हो।
नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने सबसे पहले तरोई ले ली है। फ्रेंड्स, जब भी आप लोग इसे जो है मार्केट से लाएं तो इसे हरा भरा ही लाएं और सॉफ्ट मुलायम जितनी होगी ना ये उतनी खाने में टेस्टी बनेगी। जो टाइट टाइट तरोई आती है ना वो हल्की सी ब्लैक पन पे आ जाती है, वो नहीं लेनी है। बस इस तरीके की डार्क ग्रीन कलर की तरोई लेंगे ना बहुत ही मुलायम बनेगी और सॉफ्ट तो ये इतनी ज़्यादा बनती है ना कि बहुत ही अमेजिंग लगती है। चलिए फ्रेंड्स, एकदम नया तरीका है। इस तरीके से जो लोग तरोई नहीं भी खाते हैं ना वो भी बहुत चटकारे लेके खाएंगे और सभी को ये तरीका बहुत पसंद आएगा। चलिए भाई, फटाफट से हमने तरोई को आगे पीछे से थोड़ा-थोड़ा काट लिया है और इस तरीके की एक छिलनी ले लेंगे और इस तरोई को हम छील लेंगे। तो चलिए भाई, फटाफट से हम तरोई को छील लेते हैं। बहुत आराम से छील रही हूँ मैं क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट है ना, एकदम ताज़ी तरोई है तो ये टूट ना जाए बीच से। तो चलिए इस तरीके से हम सभी को छील करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए भाई, हमने इस तरीके से सारी तरोई को छील करके जो है तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, ये वज़न में मैं बताऊं तो आधा किलो के करीब तरोई है। तो चलिए फटाफट से हमने इस तरीके से इसे कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इस तरीके से तीन चार टुकड़ों में इसे काट रही हूँ। टुकड़े ना ज़्यादा छोटे हैं ना ज़्यादा बड़े हैं। फ्रेंड्स, इसी तरीके से काटिएगा तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो चलिए फटाफट से मैं इस तरीके से सारी की सारी तरोई को काट लूँगी। आगे मैं आपको और बताऊंगी कि इसे हमें एक कट और लगाना है, वो किस तरीके से लगाना होगा। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, या तो आप इस तरीके से कट लगा लीजिएगा, ये भी एक जो है तरीका है, या फिर इस तरीके से कट लगा लीजिएगा। जो भी आपको तरीका आसान पड़ता हो वो लगा लेंगे। तो चलिए मैं इस तरीके से कट लगा लूँगी, लेकिन तरोई बिल्कुल भी अलग नहीं होनी चाहिए, बस थोड़ी सी जो है नीचे से हम इसे छोड़ देंगे ताकि ये हमारी जो है जुड़ी रहे। तो चलिए इस तरीके से हम सभी को कट कर लेंगे। जो भी तरीका पसंद हो उस तरीके से कट कर लीजिएगा। तो चलिए हमने इस तरीके से कट कर लिया है। इस तरीके से कट करने से जो हम इसमें मसाला डालेंगे ना वो अंदर तक जाएगा। चलिए भाई, तरोई भी हमारी कट हो गई है। चलिए आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने लिया है बेसन। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे, दो से तीन चम्मच मैं यहाँ पे बेसन डाल रही हूँ। फ्रेंड्स बहुत ही अनोखा तरीका है और एकदम यूनिक ये recipe बन करके तैयार होगी। चलिए फटाफट से थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, ज़रा सी नाम मात्र के लिए एक पिंच के करीब।
साथ में थोड़ी सी यहाँ पे मैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। ये सिर्फ इससे कलर थोड़ा सा अच्छा आ जाता है और तीखी भी ये कम होती है। चलिए फटाफट से हमने यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, बहुत थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक फ्रेंड्स मैंने इसलिए डाल दिया है ताकि जब हम तरोई को अच्छे से मिक्स करें ना बेसन और हल्दी और मिर्च के साथ में, तो थोड़ा सा जब नमक डाल देंगे ना तो तरोई पानी छोड़ेगी, तो ये अच्छे से बेसन गीला हो जाएगा और तरोई के अंदर तक जाएगा। तो कट हमने इसीलिए लगाया था ताकि जो हम बेसन डालें ना वो इसमें अंदर तक बढ़िया से कोट हो जाए। तो चलिए आप देखेंगे एक दो सेकंड के लिए हम इस तरीके से मिक्स करेंगे ना और तरोई नमक डालने के कारण हल्का सा पानी छोड़ेगी, जिससे हमारा बेसन सूखा नहीं रहेगा, हल्का सा इस तरीके से गीला हो जाएगा और तरोई के ऊपर लिपट जाएगा। चलिए यहाँ पे हमने तरोई को मैग्नेट करने के लिए साइड में रख दिया है, तब तक के लिए तरोई रेस्ट कर रही है। हम चलते हैं दूसरी प्रिपरेशन के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और आधा छोटा चम्मच के करीब साबुत धनिया ले लेंगे। साथ में दो बड़े चम्मच के करीब मैं मूंगफली के दाने ले रही हूँ। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, आप एक बार डाल करके तो देखिए। चलिए फटाफट से छः सात लहसुन की कलियों को मैंने छील करके ले लिया है। इस स्टेज पे यहाँ पे लहसुन ज़रूर डालिएगा, लहसुन का जो फ्लेवर आता है ना बड़ा ही अच्छा लगता है। चलिए बहुत थोड़ी सी सौंफ डाल देंगे, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा फ्रेंड्स, एकदम अचारी टाइप की हमारी जो है बन करके तैयार होंगी। चलिए इसका फ्लेवर और थोड़ा सा बढ़िया बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार पांच काली मिर्च डाल दी है। और अब हम क्या करेंगे, बिना पानी डाले एक दरदरा सा हम इसका पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। दरदरा पेस्ट इसलिए बनाएंगे, मैं आगे आपको बताऊंगी। बिना पानी डाले हमने इस तरीके से पीस लिया है। तो फ्रेंड्स लहसुन में थोड़ा बहुत जो है मॉइस्चर होता है, तो ये इस तरीके का पीस करके तैयार हुआ है। तो आप देख लीजिए कितना बढ़िया हमारा पेस्ट बना है। चलिए भाई फटाफट से अब हम क्या करेंगे, इस पेस्ट को कटोरी में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स मूंगफली के दाने डालने से ना एकदम बढ़िया टेक्सचर आता है। जैसे कई सब्जियों में आपने खाया होगा कि लोग काजू डालते हैं, इससे बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है। जो ग्रेवी बनती है ना बहुत ही लाजवाब बनती है। और लहसुन को हमने पीस लिया है तो उसके साथ में तो ये बहुत ही बढ़िया जो है बन करके तैयार होगी। तो चलिए भाई पेस्ट हमारा बिल्कुल तैयार है। इस तरीके से पेस्ट बना करके आप कई दिनों के लिए स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकती हैं। कोई भी चीज़ आप बनाइए, एक चम्मच डाल दीजिए, मज़ा ही आ जाएगा। चलिए फटाफट से सारे प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई। पैन में हम डाल देंगे सरसों का तेल। फ्रेंड्स सरसों के तेल में ही हम इसे बनाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स आपको सब्जी का बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी घर का मैंने सरसों का तेल लिया है।
अगर मार्केट से भी ले रहे हैं तो सरसों के तेल में ही बनाइएगा। धुआँ उठने तक हमने तेल को पका लिया था और फ्लेम को लो कर दिया है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे राई डाल दी है, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। चलिए फटाफट से अब हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे हमने तरोई मैग्नेट करने के लिए रख दी थी ना, ज़्यादा मैग्नेट नहीं की है, सिर्फ साइड में इस तरीके से बना करके रख दिया था और उतनी देर में हमने मिक्सी में मसाला पीसा था, लगभग पाँच छः मिनट के लिए ही हमने रख दिया था। तो चलिए अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिएगा और इस तरीके से हम सारी तरोई को लगा देंगे। तो फ्रेंड्स किनारे किनारे में आप देख रहे होंगे मैं तरोई को लगा रही हूँ, बीच में हमें खाली रखना है ताकि बीच में जो है ना काफ़ी स्पेस बच जाए और हम बीच में प्याज को भी भून सकें। तो चलिए फटाफट से मैं इस तरीके से सारी की सारी तरोई लगा लूँगी और थोड़ी सी जगह मैं बीच में इस तरीके से छोड़ दूँगी। तो लीजिए हमने सारी तरोई लगा ली है और जो बीच में हमारा जो स्पेस छोड़ा है ना, इसमें हम डालेंगे अपना कटा हुआ प्याज। तो फ्रेंड्स हुई ना एक पंथ दो काज। तो क्या होगा, हमारी जो तरोई बेसन में कोट करके रखी थी ना, इसे हम फ्राई करते तो फ्राई नहीं करेंगे, बस इस तरीके से हम जो है साइडों से लगा देंगे और बीच में हमने प्याज डाल दिया तो तरोई नीचे से पकती रहेगी और बीच में हमारा प्याज भी पकता रहेगा। बहुत ही इजी मेथड है फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी ये खाने में भी लगेगी। जितना सरल तरीका मैं बता रही हूँ ना, शायद ही आपको कभी कोई बताएगा। तो चलिए भाई फटाफट से अब आप देख सकते हैं प्याज हमारा हल्का सा ट्रांसलूसेंट सा हो गया है और बीच बीच में मैं प्याज को एक दो बार चला लिया था। इस तरीके से चला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है। चलिए हल्का प्याज सुनहरा हो गया है। अब हम इस स्टेज में क्या करेंगे, जो हमने मूंगफली वाला पेस्ट बना करके रखा था ना, ये बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। इसमें हमने सौंफ की भी खुशबू है, लहसुन का भी फ्लेवर है, थोड़ी सी काली मिर्च भी डाली है, साबुत धनिया भी डाली है, तो फ्लेवर काफ़ी अच्छा आने वाला है। और इसी साथ हम प्याज के साथ में इसको मिक्स करेंगे और बीच में हम जो है एक दो बार चला लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। तो चलिए इस तरीके से चला लेंगे अच्छे से हम, और बीच में हमारा मसाला भी पकता रहेगा और साइडों में हमारी तरोई भी बढ़िया से पक रही है। तो लीजिए हमने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है और फ्लेम को यहाँ पे लो टू मीडियम ही रखेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे कवर और कवर करके हम इसे क्या करेंगे, पाँच से सात मिनट के लिए हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे छोड़ देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको टाइम कम ज़्यादा भी लग सकता है, वो आपकी तरोई पे निर्भर करता है। तो बीच में मैंने एक बार इसे चेक कर लिया था, लेकिन चलाया नहीं था, सिर्फ मसाले को ही चला लिया था। तो चलिए भाई तरोई हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई, मैं आपको उठा के दिखाती हूँ। नीचे से हल्की गोल्डन कोटिंग आ गई है और ऊपर से भी ये स्टीम में अच्छे से बेसन पक गया है। ये मत सोचिएगा कि हमने इसे नीचे से ही पकाया है, ऊपर से जब स्टीम बन रही थी ना तो ऊपर से भी बेसन हमारा जो ऊपर की तरोई की कोटिंग थी ना बेसन वाली, वो भी बढ़िया से पक गई है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, मसाले और तरोई को आपस में मिक्स कर देंगे, क्योंकि मसाला भी अच्छे से पक गया है, तरोई भी हमारी बहुत अच्छे से पक गई। तो मैंने आपको चला के दिखाया, आप देख सकते हैं तरोई बढ़िया से सॉफ्ट हो गई। चलिए थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर इस स्टेज पे हम डाल देंगे क्योंकि हमने थोड़ा थोड़ा ही डाला था। और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने गरम मसाला इस स्टेज पे डाल दिया है। साथ में थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, जिससे इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आ सके। तो चलिए हमने इस तरीके से डाल दिया है। अब यहाँ पे हम पानी डाल देंगे क्योंकि फ्रेंड्स थोड़ी सी ग्रेवी होगी ना तो खाने में टेस्टी लगेगी। प्लस जो हमने इसमें मूंगफली और बेसन डाला है ना, उसका सोनापन तो इतना गजब का लगता है ना कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा ही नमक ऐड करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे मसाले डाले हैं, पानी भी डाल दिया है और मैग्नेट करते समय हमने थोड़ा सा ही नमक ऐड किया था। तो इस स्टेज पे हम नमक ऐड ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब हम क्या करेंगे, पानी और मसाले तरोई को बढ़िया से एक बार चला लेंगे और इस तरीके से जब हम चला लेंगे ना तो सारे आपस में घुल मिल जाएँगे। दोबारा से फ्लेम को लो टू मीडियम कर दीजिएगा और इसे कवर करके हम पका लेंगे ताकि जो हमारा पानी है ना वो अच्छे से मसालों में घुल मिल जाए और तरोई भी थोड़ी बहुत जो कसर हो वो भी अच्छे से पक जाए। तरोई फ्रेंड्स बहुत जल्दी पक जाती है। चलिए इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं ग्रेवी के साथ में और लीजिए हमारी जो है सब्जी बन करके बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं तरोई से तेल साइडों में आ गया है और काफ़ी गाढ़ी भी ये हो गई है। बहुत ही स्वादिष्ट फ्रेंड्स, एक बार आप इस तरीके से बना लेंगे ना तो आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आ, आने वाली है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से बना करके तो देखिए घर वाले ज़रूर आपकी तारीफ़ें करेंगे और आपको जो इसका रिज़ल्ट आप जब खाएंगे ना तो मज़ा ही आने वाला है। तो चलिए भाई मैंने आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा दी है, एकदम परफेक्ट हमारी तरोई बन करके तैयार हुई है। तो चलिए इसको और टेस्ट बढ़िया बनाने के लिए मैं क्या करूँगी, आधा नींबू ले लूँगी, इसके बीजों को मैंने निकाल दिया है, ऊपर से हम इस तरीके से निचोड़ देंगे। फ्रेंड्स ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, लेकिन एक बार आप डाल करके तो देखिए आपको मज़ा आ जाएगा। थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर दे देंगे ना तो सब्जी में चार चांद लग जाएंगे। तो चलिए आधा नींबू इस तरीके से निचोड़ दिया है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हरा धनिया डाल देंगे, जिससे हमारी जो सब्जी है काफ़ी अच्छी जो है बन करके तैयार होगी, देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो चलिए गैस को मैंने फटाफट से बंद कर दिया था और अब हम इसे मिक्स कर देंगे ताकि जो नींबू का रस और धनिया आपस में जो है मिल जाए। तो चलिए फटाफट से सभी चीज़ों को हम आपस में मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स एक बात मैं और बता दूं, अगर आपके पास नींबू ना हो तो आमचूर का पाउडर लास्ट में इस तरीके से डाल दीजिएगा।
चलिए अब हम क्या करेंगे, इसे कवर कर देंगे। गैस बंद है, सिर्फ कवर कर रही हूँ। कवर करने के बाद में मैं आपको दिखाती हूँ, सब्ज़ी थोड़ी गाढ़ी भी हो जाएगी, इसका जो तेल है ना वो ऊपर आ जाएगा। तो चलिए फटाफट से मैं इसे कवर करके मैंने इसको पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दिया था। ये थोड़ी ठंडी हो गई है, इसके बाद आप देख सकते हैं तेल साइडों से इसने छोड़ दिया है। और ये लीजिए हमारी जो सब्जी है बिल्कुल बन करके तैयार है और पहले से काफ़ी गाढ़ी भी ये हो गई है। लग रही है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल रेस्टोरेंट ढाबो स्टाइल ये taroi ki sabji बन करके तैयार हुई है। फ्रेंड्स जो हमने इसमें मूंगफली के दानों को पीस करके डाला था ना, काफ़ी सारे हमने इसमें फ्लेवर भी दिए हैं ना, उससे एकदम क्रीमी टेक्सचर आता है, जैसे कि हम कोई शाही सब्जी खा रहे हों। जैसे शाही पनीर में पनीर वगैरह पीस करके डालते हैं ना, एकदम रिच फ्लेवर आता है, उसी तरीके से ये हमने शाही तुरई बना करके तैयार की हैं। फ्रेंड्स चलिए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी ग्रेवी की भी आई है और कलर टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो चलिए भाई तुरई बन करके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइएगा। फ्रेंड्स मैं आपके लिए बहुत मेहनत करती रहती हूँ, घर के ही बेसिक सिंपल मसालों से और घर की ही वही सब्जियों से मैं आपको एकदम नया टेस्ट देने की कोशिश करती हूँ, ताकि आपको बिल्कुल भी मार्केट में जाकर फालतू के पैसे ना खर्च करने पड़े। बेसिक सिंपल मसालों से, सिंपल वही घर की सब्जियों से आपको बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट दे सकूँ। नए नए मैं एक्सपीरियंस करती रहती हूँ ताकि आपको बढ़िया टेस्ट दे सकूँ। तो मेरी मेहनत के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye.